आपके पास vivo v30 है, v30 pro है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप स्पैम नंबर की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। अननोन नंबर ऑनलाइन आइडेंटिफिकेशन हो गया या फिर स्पैम नंबर की सेटिंग हो गई, तो इसके लिए आप यहाँ पे डायलर ओपन कर लेंगे। आ, ये आपका वीवो डायलर है, इसमें आपको गूगल डायलर भी मिल जाता है, ठीक है। तो कोई भी डायलर ओपन कर लेंगे, जैसे मैंने वीवो का कर लिया। इसके बाद यहाँ पे थ्री डॉट पे गए और यहाँ पे call setting पे आप चले गए। call setting पे जाने के बाद अननोन नंबर ऑनलाइन आइडेंटिफिकेशन पे आप क्लिक करेंगे, इसे ऑन कर देंगे। तो जो भी पर्सन आपको कॉल करेगा तो यहाँ पे इस टाइप से लिखा हुआ आ जाएगा कि कौन है, कहाँ पे, कहाँ का नंबर है ये, इस टाइप से, जैसे ट्रू कॉलर में होता है, ठीक है। इसके बाद कुछ नहीं करना है, बैक कर लेना है। और ये हो गया आपका ब्लॉक spam call का ऑप्शन, ठीक है। यहाँ से आप सारे अननोन नंबर्स को ब्लॉक कर सकते हैं, कोई भी आपको कॉल नहीं कर सकता है जो भी आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट में नहीं है वो सब, ठीक है। तो फ़िलहाल के लिए मैं इसको छोड़ दूँगी। अच्छा, ये सिम वन की सेटिंग है और ये सिम टू की सेटिंग है। तो जो सिम वन में सेटिंग करेंगे, अगर वही सिम टू में चाहिए तो इसको ऑन रखेंगे, अदरवाइज़ इसको बंद कर देंगे। तो सिम टू की सेटिंग आप सेपरेट कर सकते हैं अलग से। तो ये चीज़ मैंने आपको बता दी है। spam call को आप ऑन कर लेंगे, जो भी आप फ्रॉड नंबर है वो आपको कांटेक्ट नहीं कर पाएंगे। स्कैम को ऑन कर लेंगे, जो स्कैम करते हैं वो भी कांटेक्ट नहीं कर पाएंगे आपको। एडवर्टाइजिंग वाले अगर आप चाहते हैं कि वो लोग कॉल ना कर पाएँ तो इसे ऑन कर देंगे। स्टेट एजेंट वगैरह के लिए भी आप इसे ऑन कर लेंगे। इंश्योरेंस फाइनेंस वाले भी अगर आपको कांटेक्ट नहीं चाहिए तो आप यहाँ पे इसको ऑन कर लेंगे, तो ये लोग भी आपको कांटेक्ट नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे करके आप यहाँ पे इनेबल कर लेंगे। तो इन सारी कैटेगरी से रिलेटेड जो भी पर्सन है वो आपको कॉल नहीं कर सकते। और रही बात अननोन नंबर्स की, तो यहाँ से आप इसको ऑन कर लेंगे ना, तो जो प्राइवेट नंबर होते हैं जिनकी आइडेंटिफिकेशन क्लियर नहीं हो पाती है, और जो नल नंबर होते हैं यानी कि उनका नंबर आपको शो नहीं करता स्क्रीन पे, वो सारे आपको कांटेक्ट नहीं कर पाएंगे। ये सारे जो है ना सिक्योरिटी पर्पस के लिए call setting होती है, तो इसे आप ऑन कर देंगे। और अगर आप चाहते हैं कि रिपीटेड नंबर जो होते हैं, जैसे कि एक पर्सन अननोन नंबर से कॉल कर रहा है आपको, उसने दोबारा से एक तीन सेकंड के अंदर दोबारा से उसी सेम नंबर से कॉल किया, तो वो पर्सन आपको कांटेक्ट कर सकता है। तो इसके लिए ये चीज़ ऑन रखेंगे, ठीक है। और ब्लॉक, यहाँ से आप ब्लॉक नंबर्स देख सकते हैं, किसी को आपने ब्लॉक कर रखा है तो यहाँ से ब्लॉक कॉल लॉग्स आ जाती हैं कि किसने कब कब आपको कांटेक्ट करने की कोशिश की है, सबकी मिस कॉल्स यहाँ पे पड़ी होंगी, जो भी नंबर ब्लॉक हैं वो सब, ठीक है। तो ये सेटिंग मैंने आपको बता दी है। सेम सेटिंग यहाँ पे भी आपको कर लेनी है। अगर यही सेटिंग आप यहाँ पे भी चाहते हैं तो बस सिम वन की सेटिंग इसके ऊपर भी अप्लाई कर देंगे। तो ऐसे करके आप इस टाइप की सेटिंग कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।